हलो फ्रेंट्स, वेल्कम तो आवर चानल देली हिल टिप्स प्लीज सब्सक्राइब तो डेली हिल टिप्स और अल्सो प्रिस बेल आइकॉन सो यू नेवर मिस अनी न्यू अप्डेट्स वेनिवर वीडियोस फ्रेंट्स, आज किस वीडियो में आपको बताऊंगी आपके सहां से लोकी का इस्तेमाल करके अपना वजन घटा सकते हैं जी हाँ फ्रेंट्स, मुटापा कम करने के लिए लोग क्या खुश नहीं करते हैं लेकिन क्या आपको बताएं लोकी का जू स्पीकर भी आप जल्दी वजन को कंड्रोल कर सकते हैं जी हाँ, सुब्सियों में लोकी बहुत कम लोगों की फेवरेट होती है लेकिन फ्रेंट्स जीन लोगों को वजन कम करना है उनके लिए ये बेस्ट सूर्स है क्योंकि लोकी में फेवर की मात्रा अधिक होना और साथी फेट नहीं होना ही इसकी सबसे वड़ी खुबी है और फ्रेंट्स यही खुबी वजन कम करने में आपकी काफी हल्प भी करती है लोकी में 96% पानी और साथी 12 कैलरी होती है इसी लिए इसे खाने से कम कैलरी शरीर में जाती है और मुटापा अपने आप कम हो जाता है तो चलिए चांते हैं आपको किस दरहां से करना है लोकी का सेवन दोस्तों मुटापा कम करने के लिए पिए लोकी का जूस जी हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आप पर मुटापा ना आये तो आपको हर रोज 100 ग्राम लौकी का जूस पिना चुए इस जूस को पिनी से पेट घंटों तक बहरा हुआ महसूस होता है जिससे कि आपका मुटापा भी कम होता है जी हाँ, इसके लिए पे जरहां से बनाएए घर पर लौकी का जूस जी हाँ फ्रेंट्स, आप घर पर भी लौकी का जूस बहुत यासानी से बना कर पीश सकते हैं इसके लिए आप सबसे पहले लौकी को लीचे और इसमें से 100 ग्राम लौकी को लेकर इसके छोटे-छोटे तुकुडे काट लीचे फ्रेंड्स अब आप ब्लेंडर में पुदीनी की पतियां, लोकी के तुकड़े और साथी किसी भी अदग डाल कर इसे अच्छे से मिक्स कर लीचिए जी हाँ, पीसने के बाद इसे च्छान के इसमें नमग डाल कर पियें आप इसकी सबजी भी बिना कर ख़र सकते हैं जी हाँ, इसमें कैलोरी की माता कम होने के साथी फाइबर भी होता है जो कि फ्रेंड्स आपकी भूग को कंट्रोल करता है और साथी पेटी समस्कियाओं से भी आपको बचाता है पसी लिए आप भी लोकी का जूस बना कर जरूर पियें इसके लबाव फ्रेंड्स आप लोकी को बाल के मसाले चुरक के खाए और दाल में मिलाकर सेवन करें जितना ज Palestा सेवन लिए उतना आपको जियादा फैदा होगा जी हाँ, मगर फ्रेंड्स कछा लोकी का जूस ज्यादा नहीं पिना चाहिए और हाँ फ्रेंट्स आप एक बात का ध्यान जरूर रखिए जब कभी भी आप लोकी का जूस बनाए या पर इसके सबसी हमेशा लोकी को थोड़ाजा चक लीचिए अगर लोकी कड़वी है तो आप कड़वी लोकी इस्तेमाल ना करें क्यूंकि आप के हल के लिए बहुत जियादा खतरना हो सकती है और हाँ फ्रेंट्स बहुत से लोग लोकी की सबजी बिनाने के लिए जियादा तेल का उपयोग करते हैं तो इससे लोकी का फैदा नहीं मिलता है इसलिए लौकी को उबाल करके कम से कम तेल में तड़का दे के सबजी बना के खाईए इसके लवा फ्रेंग्स आप लौकी को कड़ी और दाल में भी डाल कर खा सकते हैं इससे भी आपको बहुत फैदा होता है दोस्तों नीम्बू और शहरत के साथ लौकी करस बना कर इस जूस को पीने से भी वेक कंड्रोल में रहेगा जी हाँ फ्रेंग्स ये एक और बहतरी जूस है जिससे के आप अपने वजन को कंड्रोल में कर सकते हैं इसलिए आप इसे जरूर ट्वाई कीचे चलिए चानते हैं आपको किस तरहा से बनाना है ये जूस इसे बनाने के लिए आपको चाहिए 100 ग्राम लौकी, 1-2 चमश शहर, 1 परा चमश नीम्बू करस, बर्फ के क्यूब या फे पानी और साथी आपको चाहिए जूसर फ्रेंड्स इसे बनाने की विधी, उसके लिए आप लौकी को अच्छे से धोकर इसे छिली चे और आप लौकी को छोटे तुकड़ों में काट ली चे ताकि अच्छी तहा से खुल सके साथे फ्रेंड्स लौकी, शहाद, नीम्बू करस और पानी आफे बर्फ के तुकड़े को चूसर में डालिए और इसे अच्छी दहा से मिक्स होने तक इसे चलाइए आपका नीम्बू और शहाद के साथ बना लौकी करस पीने के लिए तया है और हाँ फ्रेंड्स, एक बात का धियान ज़रूर रखे, इस जूस को आपको बिना चाने ही पीना है क्यूंकि फ्रेंड्स, इस जूस में मौझूद फैवर आपके पेट के अंदर जाना बहुत ही ज़रूरी है जिसे की वेट लूस करने में आपको काफी हैप होगी इसलिए इस तरहां से आप इस जूस को बना का पिएंगे तो इससे आप अपना वेट कंडोल में कर सकते हैं इसलिए आप इस ब्रिंक को ज़रूर बना कर पिएं फ्रेंड्स, याद रखिए, खुब पानी पिएं पानी भी मुटापा के टानी में सहायक होता है इसलिए अगर आप खुब पानी पीते हैं तो इससे आपको कैलरी बन करनी में मदद मिलती है और ये शदीर में मुझूद टॉक्जिंस को मूत्र के माधियम से बहा निकाल देता है फ्रेंड ध्यान रखिए, खाने के ठीक बात ज्यादा पानी ना पिएं बलके दिन भर में ज्यादा से ज्यादा पानी पिएं फ्रेंड दूसरी सबजिया में ये है फाइदे मन लोकी के अरावा और भी ऐसी सबजिया हैं चोकि मुटापे की दुश्मन कही जाती है जी हाँ, क्योंकि खीरे में पानी की माता अधिक पाय जाती है जैसे कि खीरे में 90% पानी होता है जोकि फाट को कम करता है इसलिए आप खीरा ज़रूर खाएं फ्रेंड आप नारियल पानी पिएं जी हाँ, नीचर का सबसे अनुखा ड्रिंक यानकी यूनिक ड्रिंक है नारियल पानी क्योंकि फ्रेंड्स ये हमारे निच्वालिजम को मजबूत करता है और अलसर और साथी पेट की समस्क्याओं के रावा वजन कटाने में भी हमारी काफे हथ करता है इसलिए शरीर में उत्पन होने वाले टॉक्जिस को भी नारियल पानी बहा निकाल लेता है इसलिए फ्रेंड्स रोजाना एक से दो ग्लास नारियल पानी पीने से ये आपके शरीर में जबर्दस्ट बदलावला सकता है यानि कि आपके मुटे शरीर को स्लिम एंड प्रेंड बना देता है इसलिए आप नारियल पानी ज़रूर पियें सब फ्रेंड देखा आपने किस तरहां से आप लौकी का इस्तेमाल करके अपना वजन घटा सकते हो ची हाँ इसलिए आप भी ज़रूर बना कर पियें लौकी का जूस और घटा है अपना वजन तो लाइक इस वीडियो गीव थम्स अप, कमेंट आज इन दा कमेंट बोक्स और मेक शूर तो सब्सक्राइब तो देली हेल्टिप्स Friends, I will be back again with more new interesting topics Till then, take care, enjoy and keep watching our upcoming videos Thanks for watching, bye